जैन प्यारे साथियों तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि इंडियन एयरफोर्स की तरफ से यहाँ पे आप सभी के लिए वैकेंसी निकाली गई है। ट्वेल्थ पास कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी इसके लिए स्टार्ट हो चुके हैं। तो पूरी डिटेल इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और वीडियो को डिस्क्रिप्शन में हमारा टेलीग्राम और Instgram का लिंक आप सभी को दिया गया, उसे जाके जरूर फॉलो कर लें। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं invite Indian citizen man and women, यानी मेल एंड फीमेल दोनों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। To avail the opportunity to undergo the apprentice training technical trade at air force station Ozar, registration for online application through, यहाँ पे आप सभी को लिंक दी गई है apprenticeship India dot G O V dot in will close on उन्नीस फरवरी 2022। तो यहाँ पे क्लियर आप सभी को बता दें कि यहाँ पे जो आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं और जो इसकी लास्ट डेट रहेगी वो 19 फरवरी 2022 रहेगी। इसके लिए इंडियन सिटीजन जो भी भारतीय नागरिक हैं, मेल और फीमेल दोनों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए और कब इसका एग्जाम होगा, वो सारी चीज़ें भी नीचे आप सभी को दी गई हैं। आगे बढ़ते हैं तो आप आगे यहाँ पे कुछ आप सभी को इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कैंडिडेट के लिए, तो वो यहाँ पे रीड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे online registration had commence on 28 January 2022 and will be close on 19 February 2022। तो यहाँ पे आप सभी को क्लियर बताया गया कि 28 जनवरी से इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं जो कि 19 फरवरी को बंद हो जाएंगे। उसके अलावा अगर हम बात करें तो नीचे कुछ आप सभी को इंस्ट्रक्शन दी गई हैं और यहाँ पे online only online registration application will be accepted. तो खाली ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हो, ऑफलाइन का कोई मोड नहीं है। तो याद रखिएगा आपको यहाँ पे अपना जो फॉर्म होगा वो ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। आगे बात करें तो आगे यहाँ पे कुछ चीज़ दी गई है जो कि आप सभी को अपलोड करनी होंगी, उसके बारे में यहाँ पे आप सभी को बताया गया है, तो वो आप सभी को देख लेनी है। कुछ चार चीज़ें हैं जो कि आप सभी को यहाँ पे अपलोड करनी है और इनकी जो कॉपी होगी वो आप सभी को यहाँ पे अपलोड करनी रहेगी। इसके बाद आगे चल लेते हैं तो आगे यहाँ पे आप सभी का बात कर लेते हैं। तो आगे यहाँ पे नोटिफिकेशन वगैरह के बारे में इंफॉर्मेशन दी गई है और ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में ऑलरेडी मैं आप सभी को बता ही चुका हूँ। अब इसके आगे बात कर लेते हैं जो ओजर पड़ता है, ओजर आपका नासिक में पड़ता है। इसके अलावा अगर हम बात करें, बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो यहाँ पे बात कर लेते हैं एज की। तो जनरल कैंडिडेट की जो एज रहेगी वो चौदह से इक्कीस साल रहेगी, ओबीसी कैंडिडेट की चौदह से चौबीस साल रहेगी और S C S T candidate है तो चौदह से छब्बीस साल तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो सिविलियन डिफेंस एम्प्लॉई हैं और मतलब उनके माता पिता या कोई भी, तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उन्हें एडिशनल एज रिलैक्सेशन यहाँ पे दिया जाएगा टू ईयर का, तो वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हाइट जो चाहिए इसके लिए 137 सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट मांगी गई है मिनिमम, और वेट जो होना चाहिए यहाँ पे आपका 26 किलो के अप्रॉक्स आपका वेट होना चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। नंबर 15 पे देखेंगे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आप सभी को टेंथ और ट्वेल्थ इन दोनों में से कुछ भी अगर आपने पास कर रखा है और साथ ही में अगर इसके कोई समकक्ष अगर आपने कोई मान्यता प्राप्त अगर आपके पास सर्टिफिकेट है कम से कम पचास परसेंट के साथ, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। ओवरऑल आपके फिफ्टी परसेंट यहाँ पे होनी चाहिए, तभी जाके आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। वहीं पे नंबर we पे आप सभी को दिया गया आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए 65 परसेंट मार्क्स के साथ। याद रखिएगा आईटीआई सर्टिफिकेट में टोटल आपके 65 परसेंट मार्क्स होने चाहिए ओवरऑल। वहीं पे आप सभी को बता दें एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास अगर टेंथ हो या ट्वेल्थ हो या उसके समकक्ष अगर कोई भी आपके पास सर्टिफिकेट हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। कुछ स्टाइपेंड आप सभी को दिए जाएंगे, यानी जब अंडर ट्रेनिंग होंगे तो भी आपको यहाँ पे कुछ सैलरी वगैरह प्रोवाइड की जाएगी, उसके बारे में यहाँ पे आप सभी को इन्फॉर्मेशन दी गई है। और यहाँ पे कुछ ट्रेड हैं, ट्रेड के नाम आप सभी को दिए गए हैं, तो ये सभी ट्रेड आप सभी को दी गई हैं। तो इस ट्रेड के अकॉर्डिंग आप अपनी नंबर ऑफ वैकेंसी देख सकते हैं कि कितनी वैकेंसी कौन सी ट्रेड में दी गई है। अब डेट की बात करें तो यहाँ पे आप सभी को बता दें लास्ट डेट आप सभी को पता चली गई 19 फरवरी 2022 आपकी लास्ट डेट रहेगी। और रिटन और आपका जो फिजिकल एग्जामिनेशन करवाया जाएगा वो 1 से लेकर 3 मार्च के बीच में आपका करवाया जाएगा। और डिक्लेरेशन ऑफ लिस्ट जो आपकी होगी मेरिट लिस्ट वो 17 मार्च 2022 को जारी कर दी जाएगी। और जो कमेंसिंग होगा आपका जो कोर्स होगा, कोर्स का कोर्स कमेंसिंग जो होगा वो 1 अप्रैल 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आप सभी को क्लियर बता दी गई हैं। साथ ही मैं बता दें मेडिकल एग्जामिनेशन के बारे में तो all candidate are to the possession for a valid medical fitness certificate. आप सभी को जो मेडिकल ऑफिसर होगा वहाँ से आप सभी को एक मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाना है फिटनेस का, वो यहाँ पे ले जाना है, वो वैलिड होगा। तो ये सारी चीज़ें आप सभी को बता दी गई हैं, इसके अकॉर्डिंग आप सभी को अप्लाई करना है। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप हमें Instgram और टेलीग्राम पे फॉलो कर लें, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक दिया गया है, वहाँ पे कोई भी क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।